Hello students, welcome back to our YouTube channel civil poly. अब जो है हम लोग Tacheometer का न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले, इजी न्यूमेरिकल है, सिंपल फॉर्मूले बेस के ऊपर में न्यूमेरिकल है, इसको देख लेते हैं हम लोग। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला है, following observations were made by tacheometer. ठीक है, तो Tacheometric Surveying का न्यूमेरिकल है। Tacheometer डिस्टेंस दिया हुआ है हमको 25 मीटर और 50 metre, then Stadia reading given है। ठीक है, तीनों रीडिंग दी, दी हुई है। ये हो जाती है हमारी अपर, मिडल एंड बॉटम। ये हो गया अपर, मिडल एंड बॉटम। ये रीडिंग आपको देकर है। Find the constants of tacheometer. ठीक है, तो constants हमको फाइंड आउट करना है इसमें। ठीक है, तो देखो फॉर्मूला इसका क्या है, D is equal to K S plus C. ठीक है, तो D जो रहता है वो हमारा रहता है डिस्टेंस, देन K रहता है हमारा मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट, S रहता है हमारा स्टाफ इंटरसेप्ट, देन उसके बाद में C एडिटिव कांस्टेंट। ठीक है, तो ये फॉर्मूला है, मेन फॉर्मूला हमारा D is equal to K S plus C. ठीक है, अब देखो यहाँ पे स्टाफ इंटरसेप्ट है, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, अपर माइनस लोअर। ठीक है, upper minus lower, upper reading लेते हैं माइनस लोअर रीडिंग जो है वो करते हैं हम लोग, उससे स्टाफ इंटरसेप्ट जो है वो हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, अभी देखो यहाँ पर केस वन, केस वन अगर देखें हम लोग, ठीक है, केस वन जिसमें आपको डिस्टेंस जो है वो 25 मीटर देकर है, distance is equal to 25 metre, ये गिवन है हमको। ठीक है, और ये रीडिंग देकर है, मतलब कि सपोज यहाँ पर आपका ऐसे इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, यहाँ पे आपने कोई इंस्ट्रूमेंट रख दिया, ठीक है, आगे में यहाँ पर आपका स्टाफ रखा हुआ है। ठीक है, अब यहाँ से Tacheometer से आप रीडिंग ले रहे हैं, ठीक है, ये मिडल एयर रीडिंग हो गया आपका, ये अपर हो गया और ये लोअर रीडिंग हो गया। ठीक है, ये तीन रीडिंग हमको मिल गई। ये जो डिस्टेंस है ये है हमारा 25 मीटर, ये डिस्टेंस हो गया। ठीक है, देन ये अपर रीडिंग जो है वो आपकी है 1.9, देन 1.655, देन लोअर जो रीडिंग है वो है आपकी 1.410। ठीक है, ये रीडिंग है आपकी। ठीक है, तो स्टाफ इंटरसेप्ट क्या होता है हमारा, ये होता है स्टाफ इंटरसेप्ट। ठीक है, अपर माइनस लोअर करने का स्टाफ इंटरसेप्ट जो है वो आपका निकल जाएगा, upper reading minus lower reading, तो स्टाफ इंटरसेप्ट जो है वो हम लोग वहां से कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, देखो हमारा फार्मूला क्या है, D is equal to K S plus C. ठीक है, तो D आपको पता है वो है आपका 25 मीटर, ये 25 मीटर ले लेंगे, K आपको फाइंड आउट करना है। Then staff intercept, staff intercept देखिए यहाँ पर क्या है 1.9 माइनस 1.410, ठीक है, प्लस सी, ठीक है। देन इसके बाद में अपना आ जाता है ये 25 इज इक्वल टू 1.9 माइनस 1.410, ठीक है, तो ये आता है आपका 0.49, 49 के प्लस सी, ठीक है। इसको दे देते हैं हम लोग इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। ये हो गया हमारा केस 1 के लिए कैलकुलेशन, ठीक है, केस 1 के लिए। देन उसके बाद में लेंगे केस 2, ठीक है। अब देखो केस टू, केस 2 में क्या है हमारा, डिस्टेंस दिया हुआ है, distance is equal to 50 metre, ठीक है। इसका वैसे डायग्राम निकाल लेते हैं, ठीक है। ये हमारा स्टाफ हो गया, ओके। यहाँ पे Tacheometer है, इसके भी 3 रीडिंग, ये upper reading, middle and lower. Upper reading है आपकी 2.220, ठीक है, मिडल है 1.725 और बॉटम है 1.230, ठीक है। देन फार्मूला, वही फार्मूला यूज करना है हमको, D is equal to K S plus C, ठीक है। अब D देखो, D है आपका 50 मीटर, वो 50 ले लेंगे हम, ठीक है। K कांस्टेंट, K ले लेंगे, additive constant, then S staff intercept upper minus lower, ठीक है। तो ये 2.22 माइनस 1.23 प्लस सी, ठीक है। अब क्या करना है हमको, 2.22 माइनस 1.23, तो ये आता है आपका 0.99, ठीक है। तो ये हो गया आपका 50 इज इक्वल टू 0.99 के प्लस सी, ठीक है। ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर 2, ठीक है। तो अब डायरेक्टली जो है ये इक्वेशन 1 है हमारा, ये इक्वेशन 2 है, ठीक है। तो इसको क्या करो, डायरेक्टली कैल्सी में वैल्यूज पुटअप करो, ठीक है। तो ये जो फॉर्म में आ गया वो फॉर्म में हम लोग ले लेंगे। जैसे कि सपोज ये इक्वेशन है तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप, 0.49 K plus C is equal to 25 and 0.99 K plus C is equal to 50, ठीक है। ये इक्वेशन हो गया। देन इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के बाद में ये डायरेक्टली कैल्सी में पुटअप कर देना है हमको, ठीक है। इक्वेशन में जाके ये वैल्यूज पुटअप कर देना है, ठीक है। वहाँ से डायरेक्टली ये कैलकुलेट हो जाएगा और k की वैल्यू जो आती है हमारी k is equal to 50 and c is equal to 0.5, ये हमको आंसर मिल जाता है। k is equal to 50 and c is equal to 0.5, ठीक है। तो ये वैल्यूज हमको यहाँ पर जो है वो कैलकुलेट करना था।